जहां तक कश्मीर का संबंध है, आज बड़े स्पष्ट रूप से हम ये जानना चाहते हैं और कहना भी चाहते हैं कि अगर कश्मीर में कोई प्रॉब्लम हुई, कश्मीर की जो भी टेंशन्स और दिक्कतें रहीं, वो नेहरू जी के कारण हुआ। नेहरू जी नहीं होते तो कश्मीर की दिक्कत कभी नहीं होती। तो this problem of Kashmir is a legacy created by your family, Pandit Jawaharlal Nehru. इसलिए यह कहना कि आज आपको दुख हो रहा है, कहीं ना कहीं अतिशयोक्ति है। क्या इसमें भी सच्चाई नहीं है कि कश्मीरी पंडितों की जो दुर्दशा इतने वर्षों तक रही, उसका कारण भी आपकी तुष्टिकरण की राजनीति और आपके परिवार की वोट बैंक की politics रही है। उसी वोट बैंक की तुष्टिकरण और अपीजमेंट की राजनीति के कारण इतने वर्षों तक कश्मीरी पंडितों के साथ एक वैमनस्य भरा व्यवहार कश्मीर में होता रहा और Congress पार्टी सदैव चुप्पी साधते रही, उस पर एक शब्द तक Congress पार्टी ने नहीं कहा। किंतु आज आप राजनीतिक बेनिफिट लेना चाहते हैं। राहुल जी, आर्टिकल 370 को लेकर आपने कहा कि आज आपको दुख हो रहा है कि कहीं ना कहीं जो कॉमन कल्चर था वो समाप्त हो रहा है। आपको याद होगा कि जब Congress पार्टी सत्ता में थी तो किस प्रकार से तत्कालीन प्रधानमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंह, जो अलगाववादी थे, उनके साथ न केवल मिलते थे अपितु गले लगाते थे। उस समय Congress पार्टी की नीति अलगाववाद को बढ़ावा देना, अलगाववाद के साथ कॉम्प्रोमाइज करना और अपने वोट बैंक की राजनीति को आगे करना, यही एकमात्र पॉलिसी Congress पार्टी की रही थी। और आज इस प्रकार की घड़ियाली आंसू बहा करके कहीं ना कहीं जो Congress पार्टी दुख जताने का प्रयास कर रही है, ये सच्चाई को उजागर करता है कि कश्मीर से Congress पार्टी का कोई लेना देना नहीं रहा है। बंधुगण, अनुच्छेद 370 को हटाने के लिए जब देश के गृह मंत्री अमित शाह जी पार्लियामेंट में खड़े हुए थे, आपने देखा होगा और आपको याद भी होगा कि सोनिया गांधी जी के इशारे पर किस प्रकार एलओपी अधीर रंजन चौधरी तुरंत खड़े होते हैं, वो आंख बबूला हो जाते हैं जब अमित शाह जी आर्टिकल 317 का उच्चारण करते हैं और तुरंत अधीर रंजन चौधरी कहते हैं कि अनुच्छेद 370 आर्टिकल 370 तो बाइलैटरल अफेयर है, इसको भारत के गृह मंत्री अकेले कैसे इस पर निर्णय ले सकते हैं? क्या आपकी बातचीत पाकिस्तान से हो गई है? तो स्वाभाविक रूप से जहां तक कश्मीर का मसला है, Congress को हमेशा लगा है कि इसमें पाकिस्तान का भी एक पुट रहा है और ये हमने अनुच्छेद 370 के एब्रोगेशन के समय अधीर रंजन चौधरी जी के व्यवहार से ही देखा था।
आर्टिकल 370 का हटना ये भारत के राजनीतिक इतिहास में एक बहुत बड़ा मील का पत्थर रहा है। जो डिस्क्रिमिनेशन होते थे अनुच्छेद 370 के नाम पे महिलाओं के खिलाफ, बच्चों के खिलाफ, खास करके जो शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब है वहां पे उनके खिलाफ, बकरवालों के खिलाफ, वाल्मीकि समाज के बंधुओं के खिलाफ, उनके बच्चे साधारण स्कूल तक में एडमिशन नहीं ले पाते थे। आज उनको शिक्षा मिल रही है। आज महिलाओं को जम्मू कश्मीर में अधिकार मिल रहा है। आज जम्मू कश्मीर विकास के पथ पे आगे बढ़ रहा है। इन्वेस्टमेंट को लेकर अभी चंद दिनों पहले अमित शाह जी ने पूरे विषय को सामने रखा था। तो कहीं ना कहीं Congress पार्टी और राहुल गांधी को दुख हो रहा है, क्योंकि तुष्टिकरण और डिस्क्रिमिनेशन की राजनीति समाप्त हो रही है जम्मू कश्मीर में और विकासवाद आगे बढ़ रहा है। आज यह भी जान के दुख लगा, आज कोई साधारण दिन नहीं है, आज गणेश चतुर्थी है। वैसे में यदि भारतीय परंपराओं का हनन होता है, वैसे में यदि हमारे देवी देवताओं का अपमान किया जाता है, तो मुझे लगता है ये उचित नहीं है। राहुल गांधी जी ने आज अपने भाषण में मां वैष्णव देवी के तीर्थ स्थान को हम पिंडियों के रूप में कहते हैं, हम कहते हैं पिंडियां। उन्होंने कहा ये जो सिंबल्स हैं, सिंबल्स पॉलिटिकल पार्टी में होते हैं, ये मां की पिंडियां हैं। राहुल जी, आप हमारे सभ्यता को, हमारे संस्कारों को, हमारी संस्कृति को जानिए। आप करोड़ों लोगों को संबोधित करते हैं टीवी के माध्यम से, सोशल मीडिया के माध्यम से, देश विदेश में लोग आपको सुनते हैं और आप कहते हैं ये जो सिंबल्स हैं वो हमारी मां की पिंडियां हैं, सदियों से सर्वदा वो हमारा मार्गदर्शन करते हैं। उनके लिए इस प्रकार के शब्दों का प्रयोग करना ये कहीं ना कहीं भावनाओं को ठेस पहुंचाना है। और आज भाषण देते हुए राहुल गांधी जी ने कहा कि आज मोदी जी की नीतियों के कारण मां दुर्गा, मां सरस्वती और मां लक्ष्मी की जो शक्तियां हैं वो क्षीण हो गई हैं, वो कम हो गई हैं। मुझे आश्चर्य होता है कि राहुल जी, आपने अपने छोटे राजनीति के कारण, अपने पेटी politics जिसको अंग्रेजी में कहते हैं, पेटी politics के कारण आपने भगवती मां को भी नहीं बख्शा। आप हमारे देवी देवताओं को राजनीति में लेकर आ गए। आपने आज जीएसटी को मां लक्ष्मी के साथ कंपेयर किया। आपने कहा जीएसटी आने के बाद मां लक्ष्मी की शक्तियां क्षीण हो गई है। मुझे आश्चर्य होता है, चंद दिनों पहले आपने जीएसटी का कंपैरिजन गब्बर सिंह के साथ किया था। जिस जीएसटी कंपैरिजन आप गब्बर सिंह से कर रहे थे, आज आप उसी जीएसटी का कंपैरिजन मां लक्ष्मी के साथ कर रहे हैं। ये आखिर हमारी भावनाओं के साथ आप खिलवाड़ क्यों कर रहे हैं?
आप तो आ, आप तो कहते हैं कि मैं जम्मू कश्मीर का हूं। क्या इस प्रकार से कोई जम्मू कश्मीर का निवासी कोई भी क्या मां वैष्णव देवी के संवेदनाओं के साथ खिलवाड़ कर सकता है? कदाचित नहीं। आपने आज कहा कि दुर्गा मां की शक्तियां घट गई हैं नरेंद्र मोदी जी के काल। राहुल जी, आप समझ नहीं पाएंगे, मगर फिर भी ये हमारा कर्तव्य है कि आपको हम समझाएं। मां दुर्गा, मां लक्ष्मी और मां सरस्वती की, मां वैष्णव देवी की शक्तियां कभी क्षीण नहीं होती है। उनकी शक्तियां सदैव ही मार्गदर्शक शक्तियां होती हैं, वो पृथ्वी की सर्वोच्च शक्तियां होती हैं। इसलिए अपने छोटे राजनीति के कारण ये कहना कि माता की शक्ति क्षीण हो गई है, मुझे लगता है ये बहुत ही अनावश्यक कमेंट था आपका। और एक बात आपको बता दें कि नरेंद्र मोदी जी की किसान उन्मुखी, गरीब उन्मुखी और मजदूर मजलूम, उनके लिए जो नीतियां अपनाई गई हैं, उसके लिए अगर शक्ति किसी की बढ़ी है तो वो भारत मां की शक्तियां बढ़ी हैं। राहुल जी, आप तो सिकंजी पी रहे थे आज किसान के साथ, हमने देखा वो वीडियो भी। आपने अपनी सिकंजी दी है किसान बंधुओं को और उनसे आपने कुछ सवाल पूछे। क्या कहा उस किसान ने? उस किसान ने कहा ये सरकार बहुत अच्छा काम कर रही है, मोदी जी छह हजार रुपए डायरेक्टली मेरे अकाउंट में भेज रहे हैं, मैं तो सरकार को बड़ा धन्यवाद करता हूं। भोला भाला किसान था, वो भी मां के दर्शन करने गया था, वो जानता नहीं है कौन राहुल जी हैं और क्या आप पिलाने सिकंजी दे रहे हैं, क्या राजनीति आप कर रहे हैं। मगर जो उसकी मन की बात थी आज उसने राष्ट्र के सामने, आज उसने भगवती मां के सामने उनके दरबार में आपसे कह दिया। फिर भी आप नासमझ बने हुए हैं। मां भारती की शक्ति, हिंदुस्तान की शक्ति बढ़ी है जब से मोदी जी की सरकार बनी है। राहुल जी, आपने फिर से दोबारा वही गलती किया। आपने कहा कि ये जो हाथ है, ये हाथ शिव जी का हाथ है, ये वाहे गुरु जी का हाथ है। आज जहां मैं नरेंद्र मोदी जी का तहे दिल से धन्यवाद देना चाहूंगा, जिस प्रकार से आज गुरुद्वारों के लिए एक सिख सर्किट खोला गया है, उसके लिए हम सब भारतवासी प्रधानमंत्री जी का धन्यवाद देते हैं। वहीं तकलीफ होती है जब आप वाहेगुरु जी, हम सबकी संवेदनाओं का केंद्र हैं वो, आप कहते हैं कि उनका हाथ Congress का हाथ है। मुझे लगता है इसके लिए राहुल गांधी जी को क्षमा याचना करना चाहिए। शिव जी का हाथ Congress का हाथ है। ये इस प्रकार की बातें करके राहुल गांधी जी वही करते हैं जो वो दशकों से करते आ रहे हैं। वो दर्शा देते हैं कि Rahul and maturity can never move together. Rahul Gandhi और परिपक्वता कभी भी एक साथ आगे नहीं बढ़ सकते हैं। Rahul will always remain to be Rahul. Rahul सदैव राहुल ही रहेंगे, वो अपरिपक्व ही रहेंगे और इसी प्रकार से करोड़ों लोगों के भावनाओं के साथ खिलवाड़ करेंगे। आज यह पुनः सिद्ध हो गया है। मुझे लगता है करोड़ों लोगों के भावनाओं को जो हताहत करने की कोशिश Congress द्वारा की गई है, मां भगवती की शक्तियों को क्षीण बताते हुए, वाहेगुरु जी के हाथों को राजनीतिक हाथ बताते हुए, हमें लगता है कि आज राहुल गांधी जी पवित्र गणेश चतुर्थी के दिन आज गणेश जी उन्हें सद्बुद्धि दे और राहुल जी आज सभी संप्रदाय से क्षमा याचना करें। देखिए, जहां तक दिग्विजय सिंह जी का सवाल है, हमें तो कई बार ऐसा लगता है कि वो प्रॉक्सी पाकिस्तान स्पोक्स पर्सन के रूप में ही बोलते हैं। जब भी पाकिस्तान के ऊपर उंगली उठती है तो दिग्विजय सिंह और Congress पार्टी को बहुत तकलीफ होती है। ये वही दिग्विजय सिंह है जिन्होंने 26/11 के बाद पाकिस्तान को क्लीन चिट देने की कोशिश की थी और 26/11 आरएसएस की साजिश नामक एक किताब भी लॉन्च किया था। तो वहां भी जब पाकिस्तान का नाम आया था, पाकिस्तान को बचाने के लिए राहुल गांधी और सोनिया जी के इशारे पे मैदान जंग में दिग्विजय सिंह जी कूद पड़े थे। और आज भी जब भारतवर्ष यूएनएससी में हमारे जयशंकर जी जाके पाकिस्तान को एक्सपोज करते हैं, जैश ए मोहम्मद और एलईटी के विरोध में बोलते हैं और असली आतंकवाद को पनाह देने वाला, आतंकवाद के फैक्ट्री को चलाने वाले पाकिस्तान को एक्सपोज करते हैं, तो दिग्विजय सिंह जी तुरंत उनके बचाव में आ जाते हैं और कहीं न कहीं पूरे विषय पे हिंदुओं पे आक्रमण करना आरंभ कर देते हैं। राहुल गांधी जी ने भी Muslim Brotherhood is equal to RSS and BJP ये विदेश में जाके कंपेयर किया था। आज पुनः दिग्विजय सिंह जी ने यही कोशिश की है, इसमें कोई संदेह नहीं है। इसी प्रकार का जो Congress का व्यवहार है, यही कारण रहा होगा कि हाफिज सईद ने अपने इंटरव्यू में कहा था कि I like Congress party. अकारण ही हाफिज सईद को Congress पार्टी पसंद नहीं है, कारण तो है ही।
आ, सर मुख्तार अंसारी को बसपा ने टिकट नहीं दिया है लेकिन एआईएमआईएम का कहना है कि वो जहां से भी लड़ना चाहेंगे उन्हें टिकट दिया जाएगा।
देखिए, जिस प्रकार से जो उनका क्रिमिनल बैकग्राउंड रहा है, उनको टिकट देने का जो होड़ राजनीतिक पार्टियों में, उत्तर प्रदेश में समाजवादी पार्टी, बसपा और एआईएमआईएम में लगा हुआ है, ये हम सब देख रहे हैं। और जनता इसी को मद्देनजर रखते हुए निर्णय लेगी उत्तर प्रदेश के चुनाव में कि जहां तक कानून की व्यवस्था है, जिस प्रकार उत्तर प्रदेश ने भाजपा की सरकार ने कानून की व्यवस्था को बनाए रखा है, यह हर कोई देख रहा है, इसी के आधार पर निर्णय होगा।